तो फेल ये फैमिली आप फिर से आगे डरते के लिए कोई बात ने मैं आपके साथ हूँ इस सफर में और मैं भी होता ही डर रहा हूँ जितना आप डर रहे हूँ और मुझे ये देख करना बहुत अच्छा लगा कि इस भूत वाले गिम जिसका नाम है Man of Maiden इसके एपिसोड वन को आपने बहुत पसंद गिया और आपने बहुत प्यार दिखाया तो सबसे पहले तो फेल आर्मी आप सभी को थैंक यू बहुत सारे भूते पता नहीं लेकिन सारे भूतों ने एक-एक soldiers को मार दिया और उसके बाद हम कहानी देख रहे है प्रेजेंट टाइम में Alex उसकी girlfriend जूलिया और ये दोनों boyfriend girlfriend अपने दोनों भाई को लेकर आए ताकि सब get together करके एक trip पे जा सके तो इन चारों ने एक diving trip का plan बनाया और इनकी ship की captain का नाम है Fliss और अब इनकी किस्मत अच्छी है या इनकी किस्मत बुरी है क्योंकि इनको world war 2 के time का एक plane पानी के अंदर डुबा वा मिल गया है तो Conrad उनकी ओपर 10-20 डॉलर फिक कर उनका मजा खुडाने लगा और आदमी काफी गुस्ता हो गया ये देखकर और हमें last episode में future भी दिखाया गया था कि ये आदमी Conrad के ओपर gun point कर रहा है तो सबसे पहले तो आज की gameplay में हम लोग ये दिखेंगे कि Alex औ जूलिया को जहास के मलवे में क्या मिलता है तो Fail Army आज की gameplay स्टार्ट हो रहा है कंबल के अंदर दुबग जाईए और दोनों पैर अंदर कर लिजे क्यों फिर दिक्कत हो सकती है और Fail Army मैंने अपने YouTube Analytics पर देखा है कि आप में से बहुत लोग है जो डेली वीडियो देख रहें लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई ऐसे मत करो सब्सक्राइब कर लो गरीब की दूआ लगीगी तो चलो फिर आज की gameplay स्टार्ट किया जाए मेरे बाई अगर आप रात के बारा बुजे एक बाद ये गीम देख रहें ओहो सलूट है आपको मैं लिख के देदे था हूँ कि इस जहास के मलबे के अंदर कम से कम एक से दो भूत होंगे टो जूलिया और आलिक्स बहुत जादा एककसाईटेडेड और जूलिया बोल रही होपूंगे हमने ये घंड़ दिखाया ये एक तरह सेबूल सकते हूँ कि हमारा सफना पूरा हो गया है तो एलेक्स भी बोल रहा है कि हाँ सही बोल रही है तुम और इसलिए में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए पूरे प्लेन को एक्स्प्लोर करना चाहिए तो pipe के अंदर कुछ काम का है लेकिन Alex मना कर रहा है क्योंकि अपना gear उतार के अंदर जाना होगा और Alex बोला है कि अगर pipe के अंदर फस गई तुम अपने बिना oxygen mask हे तो दिक्कत हो जाएगी लेकिन मुझे वो paper चाएगी इसलिए जूलिया को मैं अंदर लेके जाता हूँ तो जूलिया अपना गेर उतार के जा रही है और अलेक्स को पूरी कितना डरपोक मत बनो थोड़ा जीना सीखो मेरे इस फैसले के वज़े से जूलिया अगर मर गई ना बहुत बुरा लगे लेकिन मुझे नहीं लग रहे कि इतनी छोटे से फैसले के वज़े से ये मरेगी कसम से भाई मुझे लगा कि ये खाने आ रहा है ये ओक्टपस था लेकिन कुछ नहीं ऐसी पानी के अंदर तो ऐसे जीव मिलते ही है कोई बात नहीं सही टाइब पे स्कुएर दबा दिया वरना ये पिपर मिस हो जाता तो चुरिया के रस्ते लगने वाले थे एलिक्स ने बचा लिए और ये बोल रहे है कि देखो यहाँ पर अगर कुछ भी ऐसी बेवकुफी की न तो सिफ एक ही चांस भी लेगा और काम तमाम हो जाएगा तो इसको मैं डाट भी सकता हूँ लेकिन मैं सिर्फ इतना बोल देता हूँ कि नहीं नहीं जूलिया ठीक थी और ऐसी कोई दिक्कत नहीं है तो जूलिया जो अपने जान पे खेल के ये पेपर उठा के लाई है इसमें है क्या तो इन सोल्जर्स ने तीन एरिया सर्च किया था लेकिन उनको कुछ मिला नहीं ये लोग किसी चीज की तलाश में थे अच्छे ये प्लेन को भेजा गया था किसी को बचाने के लिए और अब्विसली सॉल्जर्स को बचाने के लिए भेजा गया था और भले ही पानी ने इस सीज को मिटा दिया कि ये प्लेन किसको तलाश कर रहा था लेकिन हम लोग समझी गए कि ये प्लेन उसी भुताः शिप की तलाश में था और मुझे ऐसा लग रहे कि उसी शिप के भुतों ने इस प्लेन की भी ये हालत की है तो अब तो जूलिया दे भी कनफॉर्म कर दिया कि ये प्लेन उस शिप को बचाने किया था अब इन लोगों को नहीं पता है उस भुताः शिप के बारे में लेकिन मुझे और आपको तो पता ही है और अभी भी फिलाल मेरा अब्जेक्टिव यही है कि इस प्लेन को अच्छे से एक्स्प्लोर करना है देखते इसके अंदर और क्या-क्या मिलता है जिस हिसाब का संदाट है न मैं पक्का बता रहा हूँ भाई कुछ तो भेंकर होने वाला है यह लोग अचानक से डराएंगे इस स्केलेटन को घुमाया और अगर यह जिन्दा हुआ तो पानी के अंदर तो कहीं भाग भी निपाएंगे इस ओफिसर के हाथ में कुछ है मुझे लग रहना कि जब प्लेन क्रैश होने वाला होगा तो इनको समझ में आगिया होगा कि अपनो मौत होनी है तो इसलिए अपने चाहने वालों की फोटो अपने हाथ में रख ली होगी वो सब ठीक है लेकिन अचानक से जिन्दाओं के डराना मन तो जूलिया परिशान हो रही और बोल रही कि आकरकार यहां पर हुआ क्या था तो एलिक्स ने बुला कि देखकर तो ऐसा लग रहा है कि इन लोगों को समझ में आगिया था कि यह लोग मरने वाले है इतने पुराने प्लीन के अंदर से आवाज आरी मत चेक करो लेकिन चेक करेंगी यह लोग बहुत ही आराम से खुल गया और कुछ हुआ नहीं मुझे लग रहा है कि अचानक से कोई जम स्क्यार आएगा लेकिन अच्छा है अच्छा है भाई यह हुआ तो इस पादी वाले साप ने अल्मोस्ट हाट अटैक नहीं दिया था और अलेक्स ही थोड़ी चट्ड़ी पी गिली हो गए कोई बात नहीं भाई प्लेन क्राश नाट हाइए पक्का नहीं मरना चाहता तो अलेक्स मना कर रहा है इस चीजों के साथ छिर छाड़ करने से क्योंकि बहुत टाइप से यह चीजे नीचे हैं लेकिन जूलिया बिन्नास लड़की है तो थोड़ा तो छिर छाड़ करना बनता है तो ऐसा है दा कि अब अलेक्स की बात मानी लेते हैं अब कुछ नहीं चुएंग भाई यहां से चुपचाप से निकलते हैं इसे पहले इनमें से इक की मौत हो जाए यह स्केलिटन जिन्दा होके मारने ले ओ भाई यह क्या है आज़ा एलिक्स इस शाड के बार वे जानता है यह अपने को खाईगी नहीं तो एलेक्स तो बहुत ही रोबैंटिक आत्मी और अपनी गल्फरेंड को बहुत पाता है पानी के अंदर शादी के लिए प्रपोस कर रहा है तो मैं एलेक्स बोलता हूँ कि अभी हम लोग मरते मरते बचे है तो जूलिया शादी का प्रपोसल सुनके हकलाने लगी अचानक से क्योंकि सप्राइज भी हो गई है और ये बोलने लगी कि हम लोग मरते मरते बचे है पर एलेक्स शादी के लिए सीरियस है इसलिए जूलिया ह तो जूलिया ने हाँ बोल दिये दोनों की शादी भी होगी लेकिन शादी होने तक जिन्दा बचेंगे दोनों जूलिया निकलने बोल रही है बढ़िया तो फ्लिस को इन्फॉर्म कर दिया है जूलिया ने कि हम लोग उपर आ रहे हैं ये उन्ही लोगों की बोट है जिनका कॉन्डाट मजाक उड़ा रहा था तो फ्लिस के शिप में पता नी क्यासे आग लगई और ये उपर तो जाना है लेकिन डिकम्प्रेस अगर किये बिना गया और कुछ कांड हो गया तो डिकम्प्रेस पहले कर लेते हैं ये काम करके जूलिया थोड़ी सेल्फिश बनी लेकिन इसको भी तो जिन्दा रखना है न तूपर पता नी क्या कांड हो रहा और कहानी मुझे चॉइस दे रही है कि मैं खबरा के उपर चला जाओ लेकिन नहीं बिना डिकम्प्रेस किये बिना गया जूलिया की सांस वासा उतक मैं विए लुकी सेल्टम हरें तूब और मजुपीड होगे मुझे इसल्बक atrav गोस्तु नहीं एल रिखना तूब कि सब्ञें उ खराफिरा तूब कि अपर प्रेस तूपर लूग्ण के बिना नहीं टीं अर्श रोखरें पातूखरें य तूब कि सूआर यु कि तो र अजया जब फ्लिस बता दिया कि खाना बनाने की चकर में थोड़ी सी आग लग लगे थी और अभी ठीक हो गया है तो कॉन्राइड नोस बोट की बारें बताया कि अरे कुछ मचवारे थे और थोड़ा उनकी बोट टक राएगे ऐसे कोई दिक्कत की बात नहीं है और अलिक्स बताने लगे कि हमें बहुत बड़ा सा प्लेन मिला हूँ और काफी उसमें अच्छ अच्छे समान है तो जूलिया ने बोले कि तुम सब मुँ बंद करो देखो हमारी शादी हो रही है तो फ्लेस ने बोले किया रहे उपर आजो सेलिब्रेट करते हैं और ये क्यूरेटर यादे ना मेरी कहानी को रिकॉर्ड करने वाले ये अच्छे लिए फटेश अच्छे करते हैं फॉर्थ राइट, स्टबन. तो क्यों रेटर नो भी नी तारीफ की कि मैं अच्छा डिसीजन ले रहा हूँ, अभी तक तो फिलाल अच्छा काम किया है मैंने. और इनों ने बोला कि इन पांचो की तुम्हें अभी कुछ डिसीजन लेने में मदद करनी होगी जो इनके आगे जाके काम आएंगे. तो कुल बिलाकर बात ये ना कि पांचो को जिन्दा रखना है किसी भी हाल में. तो कॉन्ञेट करने के लिए इनी पर्शन देखना है। तो को जो बिलाइक है बिलाल सिर्चेर के ब्हुत को भाल झाएंगे. और Alex पूछ जाएगे शादी के पास जब तू मिस्स जूलिया स्मित बन जाओगी तो कैसा लगेगा? तो मुझे लगते हैं कि जूलिया को अच्छे ही लगेगा तो बाहर देश में जादा तर कपल सबनी शादी की तैयारी खुदी करते हैं तो जूलिया ने बोलेगे चलो ठीक है हम लोग मिल के प्लान करेंगे शादी की बारे में और मैं काफी एक्साइटेड हू इस चीज़ के लिए और Alex बोला ही कि मैं घबरा रहा था मुझे लगे कि तुम मुझे से शादी करने से मना कर दोगी तो इसको बोल देता हूँ कि नहीं नहीं जूलिया प्यार करती है तो ना कैसे बोल देती तो जूलिया ने बोला कि तुम पागल हूँ मैं तो ओविस्ट यहां बोलने ही वाली थी I love you Alex Where did everyone go? There is much celebration to be had I'll go find them. You just relax Hey, you seen my brother or Fliss? No, I got distracted Let's go get him. Sure Brad and Julia are going to take Conrad, I don't know where he left Where did they go? So sorry to interrupt your 7 seconds in heaven Oh yeah, the beers I was just getting them now So for celebrating Conrad or the beer It was not here Come on, let's celebrate Everything was good How good everything is going on Everything is going on, don't get attention But if I got the right money, everything will be good I hope that I will take the right money Alright, now that everybody is here Let's take a look at the navigator's pad we found Maybe we can figure out why the plane was out here Where did you put it? It's in your case Okay, I'll go get it Hey So Alex said that when everyone is here You know that this plane was in which ship Was in which ship? So, how does it feel to be a manned post proposal? Relieving, honestly I've been carrying that around for a while So, the plane that the paper was made Is it going to take it And it will be known as the ship Why did you do it on the dive? I wanted it to be memorable It's not that memorable So Brad asked his brother Alex How did you feel? Now when you proposed Alex said that you were feeling Relief I thought it was a lot of time To be able to propose Right here So, as people know about that ship They will obviously go to that ship Then they will know what the ship is going to be Huh You'll get no resistance there Alright everyone Check it out Manchurian gold Who wants to find some sunken treasure? So what do you think Captain? Coordinates? Those are coordinates, alright Maybe the plane's destination? You think we could get there by tomorrow? It takes a couple hours if the weather stays steady Wow You find anything else? We found a flight plan that indicated The plane was on some kind of rescue mission From a nearby US base Reckless All of you Excuse me? I told you to leave everything down there alone Oh come on We've been through this already I'm not talking about the law No, hey They were respectful No, you did whatever you wanted Whatever you took It was too much So they are thinking that they will get to that ship And they will reach that ship But Fliss is upset I thought that I had thought that I had thought that You were wrong So I will tell him that I don't take both of you You're right We should have been more careful That's not me I'm sorry Okay Maybe I don't know you You should have never gone down to that plane in the first place It's bad luck You think you can scavenge down there and it makes no difference But every single thing you bring back has an essence It's like a ghost you invite to the surface It's like a ghost Cool ghost stories They are not Cool ghost stories Not like for fun People drown in these waters and you have to respect their resting place Damn straight Brad You got a fun ghost story Right? तो फिल्स अभड करन ले दिए अजा ठीकर कोंगो बचली कोई थासओ तो प्लिस भराग निए फिर यह लेए, तो बाइक लेवे लोगे लोगे और रहां कोई यह लेकी कोई लोगे में दुमर बार दूचार कि दुम अव कि एीरर का सुम घर कऴ नहीं हूं उरली कॉछ लिएवत थार इंहाते हैं बिलुट क्या यां के लूट exactly युछ वहारे बा ऐारिंज ऑार एकी डिल् कि चानले औरीयॹ लप्योगी इंहार' acceso में सेम्ट लगाई। शेवेजिए लगास जच झेलाजार इड़ टॉट इसलेख जिवाई। इसलेटों वेड़ जल्टे शियूखन इस्लेख इ जिवमा इसलेज को अपने टोड़्मा इसलेजर हो जिवा शेली से घज झाता फस्रिट मैंस अरोडिक निया अड़ी निया वंझ एक अरणी लाद देखर और झाय लैटिक जो रहान से हॉना बश्चाऑ्स कानी आदी ले लाग भाहाँ बहार हम रहीं रुगी कि उसे पुछा है, जो और रहा है मैंस का रहा हम रहां में मैं मिल दो इक सब्सद्रिकर आपी ibaist तो बैट आगी एक आजी बता रहा हुए वी उरत भी माली को भेला है कि आज़ा है तो आज़ा होगा हू आज़ कमाली को दिलागी को बूला बाटो बना कि प्रूटली अज़ा है रहा हूँ। प्रिविए There's a man inside... But he sliced out his own insides with a meat hook! Horrified, he looks closer to see the dead krab day'n the dark Closr r.. Closr And he sees... It's his own face! And then, it's eyes bulge out and screams! RED HONK! H' 남자'day! Super twist! nice nice one squire एक दोड़िए प्रेडर प्रव दोड़िए प्राइब तूटल और यह दो कि रहें ? यह एक बड़र्वावग फिश्टस्ट्टिशिशनल प्रोड़कॉल सब दिविजन 1099 वहा वर तूड़िए वेडिए अड़ीज़ देप है? तो फ्लिस्बूरी थी कि चलो बहुत सेलिब्रेशन कर यह मौसम खराब अंदर चल के सोते हैं लेकिन कॉन्राइड एक नंबर का प्यक्रड इसलिए उसने जुट पूट के रूल बना के बुला कि एक और पी नहीं पड़ेगा सोने यह नियम है भाई तो पादी सी लोग जो निकाल के लाए थे उसके बाद अब क्या भूता होने वाला में वेट कर रहा हूं एक प्रिडिक प्रिड़ी यह भूत लोग ऐसा रेंगोट पहन कि यूँ आए बन ओ यह भूत है भूत के नाम पे कलंक है ऐसे धिली दिर आएगा यह याद रखने जो सबसे बनमाश होते हैं ग्रूप पे सबसे पहले उसी पे हमला होता है कॉन्रेड गया यह भूत नहीं यह कोई आदमी है तो इस आतमी ने कॉन्राट को बकड़ लिया और इसका नाम जो अरे यह वही बोट वाले लोग है इनकी बोट में थोड़ा सा छीद के होगी है यह लोग तो मारने आगए डारेक्ट अच्छा सब को बान बान भान भी दिया नी जल्दी अरे पैसे ले लो यार पार दी क्या जरूवत है तो यह तो बहुत अव्यस है कि यही इन लोगों का बोस है और यही आदमी था ना जो गन दिखा रहा था कॉन्राट को अब वो सीन आने वाला है अच्छा इन चारू को तो पकड़ के बान दिया है लेकिन एलिक्स का छोटा भाई ब्रैट कहा गया वो इनको मिला नहीं या उसको मारवार दिया है पता नहीं तो लेडिस फर्स बोलते हैं इसलिए सबसे पहले फ्लिस का मुझ खोलते है फिलिस का नहीं पकाँ या नहीं थेख्लेट को तेख्ली तो अब हुआ या रख्ली उसके बात कर सकते हूं या एलेक्स का मुझ खोल सकते हूं बात तो बात में भी कर सकते हैं, अलेक्स का बिचारे का मूँ खोल देते हैं यह कॉर्णाड को क्या जरुवत थी पंगा लेनी की भाई अच्छा इसका नाम जूनियर है और इसी के तकले पर बोता है अच्छा नाम जरुवत देते हैं, कॉर्णाड ने तो जूली अजाद नहीं कोशिश करी अच्छा करी यह लेकिन जल्दी गरो I don't see how this could get any worse The bad news is, these are kinda maybe the fishermen I pissed off earlier Oh goddammit Conrad Great, just great And the good news? I recognize them How was that good news? I thought you were gonna ask the good news first You're such an idiot, Jesus! Hey Alex, what are they gonna do to us? Don't worry, they were gonna kill us They would've done it already I'm not just worried about being killed So Conrad had both told us that those people who had the mood set up a few days before And these people are obviously have to change So either I can open my hand or I can investigate So before I can open my hand This is necessary that there is no doubt No doubt If you look at the time, if you look at the hand open, then you will feel like You're gonna regret this, you piece of shit You're gonna rot in a cell So what's the reason people are going to kill you and you're going to die in jail and the good thing didn't open his hand because one is coming from him Yeah You wanted to say that just don't know something you are here I will do something with you and you will have to continue प्लिस इस गुंडे को करी आ रही थी और कॉंड्राइट बोल रहा था कि देखा गाली सुनी न अच्छा लगा मजा आया तो गुंडे ऐसे भी कॉंड्राइट के पर भड़का वाद और जादा भड़ा गया बहुत पीटा भाईस थे तो इससे मैं सीरियस्नी पूछता हूँ कि तेरे को चाहिए क्या पैसे विसे चाहिए तू ले और फुट यहां से यह आदमी पावला है क्या बोर्ड में थोड़ा सा छेद होगी है तो क्या दिमाग में छेद कर देगा और इस गुंडे के खुद के आदमी बोल रहे हैं भाई अराम से मतला पार दे की जरुवत नहीं है तो इसको कॉंड्राइट गरिया सकते है लिगे ऐसा नहीं करेंगे इसको बोलता हूं मत कर तो यह गुंडे उलसन का कहना है किसको बात में ख़तम करेंगे मुझे लगता है कि मैं इसको गाली बगतेता है और डेफिनेटली यह मार देता है कॉंड्राइट को तो यह गुंड़ा जिसका नाम जूनियर ही यह बोल रहा है कि अच्छे से बरताफ करना छोटे आतमी तो इसको मैं अकड़ दिखा सकते हूं लेकिन अभी वली सिचुएशन में अकड़ दिखाना सही दिए इसलिए मैं दिमाग लगता हूं बलता हूं ठी है टो जूलिया ने ने तो जूलिया ने ने तो जूलिया ने वहाँ चाची से अलेक्स का हथ खोल डीया लेकिन बोलों और उन्हें देखिया ने देखिया ने तो जोलो जाएगा अगसली कब्सॏ थो अविस फर दूस कि और वी अजू वुको यह उड़े जिए अपीजू एब लुगोफ। हम जो अगए। मैंनननन सब की च्ट्पार्टरी और जुड़े जुड़े जुन traveling एल्लुन कॉन्राइट को बोला कि जूलिया को बोले कुछ ने करेंगे क्योंकि फिलिस को भी उने मारा नहीं है अच्छा एक और चीज़ एलेक्स का लग रहा है कि ये फिलिस इन गुंडों के साथ दोस्ती कर रही है और है कॉन्राइट सिच भी या जढ़ को थे नहीं भाई नाहीं भाई भाई को स्कूलिग ये वेच्छा देख यन तो अप्रको है ऑीख भाई को एक्षणोंगे कर दो भाई को आइफ येच दिकी ऩटेंगा सब्सक्राइजिक बाफिकर जाफिस उख झाल है रिधेगे कर सक्सक्ती ता में हुए स्ट रे अशाव Pil health कक्र्वा फट वेगन मूचा उपक्रमों कि अैव धог कि अब तक्रिक तो जूलिया बता रही ही कि इन लोगों ने उसको मारा वारा नहीं लेकिन वो इससे तहकिकात कर रहे थे और पूछा कि इनके पैरेंट्स कोन है और उनके पास कितने पैसे और एलेक्स ने जो शादी के लिए प्रपोस करने के लिए जो अंगोठी दी थी वो छिनली मनूसों तो इनका मकसद समझवा गया इनको पैसे ही चाहिए तो एलेक्स को बुरा नहीं लग रहे है कि उसकी दी वी अंगोठी छिनली क्योंकि जूलिया तो जिन्दा है और साही सलामत है तो कॉट्राइट पते थी क्यों लेकिन 20 के बार में गिन रहा थे कि कितने सेगेंड्स में बिज्डी कड़क रही है और एलेक्स जूलिया प्लैने कि जिस बोट से लोगा आया उस बोट को लेकर हम लोग यहां से भाग सकते हैं तो मैं बोलता हूँ कि मैं ठीक है मैं छुप तो कैसे बौड़iquष थाला है एलेक्स पीखले न्यौं की एले सा रहाँ में पालता हूँ कि कर रहा है उ ​​क टो सुकतले न्यौट कहा थी उआ खरी पटके हूँ तो जैसे बिज़िक कड़के ये खिरकी तोड़के Conrad को भागना है अच्छे जूलिया ने बता है कि उन में से एक आत्मी के पास गन भी और हमने फ्यूचर देखा था की Conrad भाग रहा है बोट से और गन वाला आत्मी उसको मार रहा है तो क्या करें बोट से भागे या नहीं अगर ये एक्स दबाने की टाइमिंग मेरी इतनी से भी गलत हुई न तो ये आत्मी देख लेगा तो Conrad की पास ओप्टन दी या तो बोट लेके भागे या फिर चाखू लेके अपनी दोस्तों की मदद करें तो भूत वाली मूवीस में कभी अलग नहीं होना चाहिए और दोस्तों की मदद करनी चाहिए तो डही है ये विए अपने अभए लेए ट望 to planting अजयए तुछ आवआट कर दोस्तों की रिजोस्तों की पास्याकि अवेश्व 생각이 अपना एख क्यूआ ना की वाजमी बूली लिएख को छीवी और भी घ्एख।। तेरा हुआ टेरा की में लेसा स resp Echo तू जूलिया भड़क नहीं क्योंकि गॉन्राइट भागा ने इनकी मदद करने के लिए रुगया या तो मैं गन लू या फिर यहां से भागू भागना चौप्शन नहीं क्यों फिर यह मुझे गोली बार देगा गन ले लेते हैं अब हुआ कर दो जुआ करने देगा भागना,क्शूरी जूँआ यहां लूड़ तो एलिक्स ओलसन को बोलना थे कि इस बोट से उतर जा और लेकिन ओलसन ने बोला खी अब तुम्हारी बोट में इस बोट का कैप्टन मैं हूँ तो Conrad या तो Alex को मना कर सकता है या फिर उसको हमला करने बोल सकता है तो मना ही कर दे तो और जूलिया मरेगी DuLsen आटीा सकता है तो सबसे दो बेले भीड करने दोएले हमा草 है तो और जिस अरे लिएफने दोहाई है ओूलिया तो या बश दय मा को ठाल है किैसरी बाAustral लिचल कर आथ है तो दोसी फिरेंटें फिरेंच करें दोच हमेरे और और रखनें के लिए तो इस अप्रविश्म ठे लग फेसे खुरेंट । और सबस्तित उसके लगाँ से सबब स्बस्तों! वाँ अच्छाआपि एक उसके को सुवाँड़ा! व्ट विष ओन एप टेल मी इस मैंशरी अ मदूड्ढूड़ी अ जा अचाहिए जिए चाहिए समय जा यहोगा भी? गोल सब खुश हो रहा है सोच जाए कि इसको खजाने का बता चल गए और बोल रहा है कि तुम में से कौन मुझे इस मंचूरियन गोल्ड के बारे में बताएगा भाई तेरे को पता नहीं कि कहा तू अपनी मौत के तरफ जा रहा है इसके हाथ से किसी तरह गण चीन लेता तो बात बन जाए तो जुलियो को बुरा लग रहा था कि इनका प्लान सक्सिस्फुल नहीं हुआ तो एलिक्स ने बुलागे तो मैं चुपचाप हाथ पहाथ धर के नहीं ना बैच सकता था ता मुझे भी कुछ करना था और यह जुनिय भड़क रहे हैं कि लोग बात क्यों कर रहे हैं तो मैं बोलता हूँ कि बस बात ही तो कर रहे हैं तो एलिक्स फ्लिस के उपर इल्जाम लगा रहा है कि मुझे लगते हैं कि यह इनके साथ मिलीवी और मंचुरियन गोल्ड के बारे में इसी अज़ कि अपर इन लोगों को तो फ्लिस इस भड़क भी सकती लेकिन अबी भड़क ने था इन रहे हैं मैं बस बोल्ड़क तो यह सश्या है अज़ा एल्चस अब भी यह लग लग है यह लग एश्या लग यह लग लग दूए अद्ट प्लिस और यह लोग मिलेवे तो है यह लग है लूँ जिए लेवाँ जा तो जातर प्लिफरो का लग रएको है लोग रहता है क्यों वह लोग क्यों अब एक है प्लिफोरो खोरो कि बोल्चस वाज़ा है तो तो भी कंसेटी स्क्वेटिंस तोलसन ने बुलें कि रेडियो पर बता करूँ कि ये दुफान कम तक रुकेगा तो ये कोसगार्ट फ्लिस से पूछा है कि सब कुछ ठीक है अगर मैं इसको बता देता हूं कि कांड हो रहा है तोलसन डेफिनेटली एक कोछ नहीं बताता हूं तो कुसगार्ट ने बता है कि ये घंटे में तुम्हारे तक भोटी भ्हंगर तुफान आने वाला है और वो फ्लिस की आवास से समझगे कि इसको कोई तो दिखका दे लेकिन मैं इसको अभी भी कुछ भी नहीं बता सकता तोलसन दे बुला देगी कुछ भी ऐसा तीन पांच मत करना तो नहीं कि आप लिस ने ठीक है कोजगार्ट को कुछ नहीं बताया ये खजाने के चक्कर में नमरवाईगा उलसन तो ये उलसन बद्भास है ये इस ने बचा लिए उलसन बद्भास लेकिन इस ने भी इसको भी तो पर लिए और थी बचा लिए और ये बुल रहे है कि एक दूसे करें कि तो सब कुछ अच्छ हो लाएगा समझे एड़ तो तो फ्लिस के पास अप्शन है उन लोगों की मदद करनेगी या फिर याँ खड़े रहनेगी तो मदद करेंगी फ्लिस तो जूलिया फ्लिस को थैंक्यों बद करने के लिए और ये भी पूछे कि ब्रैट को किसी ने देखा इन सब चक्कर में वो कहां चुपाओ है किसी को कुछ पता ही नहीं है तो मैं बोल देता हूँ कि ये ब्रैट के बारे में इन लोगों को बताने ही जरुवत नहीं, वो छुपा राएगा तो बाद में हमारी मदद कर सकता है तो जूलिया परिशान हो नहीं थी कि ऐसा नहीं हो कि ब्रैट नीचे गूप को बर जाए तो एलिक से बुले कि ब्रैट बड़ा लड़का है और वुच्पर आएगा तो जादा अच्छा है ये सर्जेंट के स्केलेटर ने, याद है सर्जेंट गिर के इस बोट पे मरे थे तो फाइलली वो पुदाः शिप इनको मिल गई है ये उलसन मरे का सब को मरवाएगा तो ये क्यूरेटर मेरी आइधिंक के आरिफ कर रहे है कि अभी सब जिंदा है और हो सकता है कि जिंदा नहीं रहते हैं अगर तुम सही तो नहीं लेते तो मत बस्ता है तो नहीं बोला, लेकिन मुझे लग रहे है कि सही पाइसला लिया तभी तो जिंदा है I hope पता नहीं Kind-hearted creature I am I'd like to offer you some forewarning of what's to come Tempted? So you're going to say my heart is big so I can tell you what's going to happen so I want to know what's going to happen यह बिरी तारीफ कर रहे है यह कंबल में लपीट के मार रहे है यह पता नहीं तो यह curator की personality बहुत अच्छी है लेकिन यह आदमी साही नहीं यह दो ने मतलब एक तरह से मुझे आप tension में डाल दिया है इनका कहना था कि जैसे सब दिख रहा है न वैसे सब है नहीं और मुझे यह बात तुम्हें बतानी नहीं चाही थी मैंने गलती से बता दी भाई मुझे कोई धोका दे रहा है क्या मतलब इस गुरूप में टेंशन में डाल दिया यार क्यों रेटर ने यह गलत बात है हाई रे इनकी भोटी किस्वत इस शिप के अंदर जाने के लिए इनको डूर भी मिल गया है जाओ जाओ मरोगे सबकिसब जुनियोर ने रोची अला तेट अलिमार तो कुंडो ने फिलिस के शिप से कुछ ज़रूरी समान निकाल लिया है ताकि यह लोग भाग नहीं सकें भाग तो गेम के स्टाटिक में जो शिप दिखाया गया था वही शिप है यह और इसी पे सारे भूत वाले कांड हुए थे अच्छा आप लोग ने लाइट आफ कर लिये क्या रूम की भाई ओन कर लो अब कभी भी भूत आ सकते अचानक से तो उलसन बोल रही कि यह शिप कम कभिस्तान जादा है बलबे इतने लोगों की लाइट जो है यहाँ पर तो जूलिया यह कहना है ठीकी है कि यह तैरता हुआ एक तरह का मौत का जाल है क्या पता कभी यह शिप दूप जाए या कुछ गिरिया इनके सर पर भारी और एक की मौत हो जाए तो जूलिया कम आप पर ब्रेस्ट गिरिया यह बात ही आद रखना है कुछ तो काम आएगा भाई आदे के साथ शुरू हो गया तो उलसन अपने लोगों से बोल कि इनको शिप पर भी बान सकता था लेकिन इसको डर था कि कहीं यह लोग रेडियो पर कॉन्टैक करके मदद नहीं मांग ले तो फ्लिस कह रही कि इस मन्हूज जगह पे मैंने आने का इरादा नहीं किया था और कॉन्रैट को भी लग रहे कि कुछ तो अजीब इस जगह में रॉंग्टे खड़ और मेरे अचा मैं देख रहा था कि मैं वापस जाने लगूँगा तो मुझे जाने देगा नहीं जाने देगा भाई आगे ही बढ़ना है हां मुझे जल्दी जाने नहीं बोलेगा लेकिन मैं पीछे नहीं जा सकता अच्छा विकी कॉशल की कौन से तू मुवी थी भाई भूत नाम था क्या वो जो शिप में एक भूत वाली मुवी थी तो यह ओविसलियर मिलर के कपड़े और दैनी जो इन में से कुंड़ा है वो दॉन्यर को लेकर और बोल रहा है कि यहां से निकलना चाहिए लेकिन जुनियर को खाजाना डूड़ना है यह पर क्या, भड़ खाजना में टाइक वाल्यूणित में? क، क्यों दूआ है पकी क्यों वोाख़ने ह। कॉवअः पक्यों टुहाँ सबल्दीकष самое तूचोचचचतOP को टाना हमस्त। लिचाणा भूषन सम assistants क्यों करता ह algún, बदूदा दित। इस paper को check करने को option दिया है देखते इस पे क्या लिखा हुआ है जो भी मिले उसको check करते रहना है बाद में कुछ भी काम आ सकता है तो इसमें लिखा हुआ है कि पैटरसन को जब भी guard duty मिलती है न 3A के पास जो कि मुझे लग रहे है कि 3rd floor है वो हमेशा बेमार होने का नाटक करता है तो पता नहीं क्यों लेकिन पैटरसन 3A के पास duty नहीं करना जाता है कुछ तो जोल है वहाँ पर और जिस officer को उसके बदले duty क करने पड़ी उसने ये लिखाए कि ये तीसरी बार पैटरसन ऐसा कर चुका है तो हो सकते है कि ये बेरी लिख लूए कि 3A नाम की जो जगह है इस ship में वहाँ पर जाने का नहीं वहाँ पर कुछ तो बहुत बड़ा खत्रा है हो सकते हैं मुझे लग रहे है कि ये एक तरह की वार्निंग ये है ने ने अच्छा ही है सब को रूम में बंद कर दो और तुम लोग जो ख़जाना डोडने मिलेगा तुमको ख़जाना तो एलिक्स ने बुले कि या पर बहुत आदा अंधेरा है हमें कुछ तो रॉष्णी के लिए तो जुनियर ने डॉष दे दिया मेरे दिमाग में बस यही चल रहा है कि क्यूरेटर ने बुला है कि जैसा दिख रहा है वैसा सब कुछ है नहीं इसका क्या मतलब है पता नहीं आगे पता चलेगा तो एलिक्स जा रहा है कि यह जगा है क्या भाई यह एक छोड़ी वी शिप और क्या है मैं बता दे तो मतलब यह शिप और कोई आता जाता है नहीं तो मंचूरियत कोल्ड का तो पता नहीं लेकिन एक एकर करके सब का मंचूरियन बनेगा तो एलिक्स का फिर से कहना है कि देखो चुप-चाप से बैठे रहने से कुछ नहीं होगा हमें प्लान चाहिए पर फ्लिस मना करिए कि देखो अभी कुछ भी करना ठीक नहीं होगा और अभी क्योंकि मैं Conrad हूँ तो मैं Alex की बाद से सहमा तो यहाँ पर बैठे रहे हैं इसे कुछ नहीं होने वाला प्लान चाहिए तो Conrad और Alex जा रहे हैं से जल्डी जल्डी यह लोग प्लान बना कर निकले और Alex बोल रहे हैं मुझे जाक अपने भाई ब्राट को भी दोड़ना है उसके साथ पता नहीं क्या हुआ लेगन फ्लिस बोल रहे है कि बिना डिस्ट्रिब्यूटर कैम लोग कहीं भी नहीं जा सकते तो फ्लिस से में पूछते हुआ कि यह समान है क्या प्लिस बिसके बिस्साँ के बिस्साँ किसे बिस्से वेट वजayan को है कि दूछते वे से वाल से वाल में, wz प्लूल यह गिर्या, शोती ऱुम में चीर के वेडिं़ च्छती से का तूम ट ihtूम प्लूल बाद्स been जवुए कि जा लुछ जो याव एलिक्स ने फ्लिस को अच्छा किया सौरी बोल दिया कि मैंने तुम पर इल्जाम लगाया और मैं समझ गे तुम उनके साथ नहीं मिली वियो क्योंकि जितना वो लोग हमारे साथ बुरा परताफ कर रहे हैं तो फिलिस ने इसको माफ कर दिया है और एलेक्स ने बुल तो अभी यहां पर हर एक चीज को observe करना और देखना है कि यहां से कैसे निकल सकते हैं यह वेंटिलेटर टाइप का लग रहा है इससे हम लोग भाग सकते हैं मतलब यह पाचो तो जब तक Alex उसको तोड़ने की कुशिश कर रहा है मैं देख रहा हूँ यहां पर और क्या क्या है बहुत पुराना पेपर है लेकिन पेपर में न्यूस दिखिवी है कि 24 आर्केलोजिस्स मिसिंग है यह information बहुत पुरानी है लेकिन हो सकता है कि आगे कुछ काम आ है लेकिन फिलाल यहां पे देखते हैं कि अभी इस situation से बाहर निकलने का कुछ है क्या तो पता नहीं क्यों लेकिन Conrad को यह चश्मा काफी creepy लग रहा है और Alex इतना तोड़ने में टाइम लगाएगा भाई तो यह लेटर किसी soldier ने अपनी wife के लिए लिखा था कि बस तीन महिनों में मुझे चुटी मिलने ही वाली है और मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा और मैं तुम्हार बस जल्दी आ जाओंगा ओ भाई साब तो जूलिया बहुत घबरा रही क्योंकि उसको समझ भी ने आ रहा है कि इस शिप में हुआ क्या है तो यह लेटर ऑफिसर मिलर ने लिखा है जिनका यूनिफॉर्म भी देखा था हमने आते टाइम और यह लिखते है कि जहां मैं नीचे ड्यूटी करता हूँ ना तो काफी अंधेरा और काफी बुदा आ जगा है और मेरे कुछ साथियों ने वहाँ पर कुछ आजीब सा किसी को गूमते देखा है लेकिन मेने तो नहीं देखा है तो अब यह लिखा है तो अब यह कनफॉर्म होगिए कि थ्रीय के पास पका कोई भूत और कॉन्राट भी बोल रहा है कि लगता है कि मैं इस भूता जागा में बरने वाला हूँ तो यहां पर कुछ कुछ गटावा है या को तो यह पूतेए यहां मेद रखावाइ यह बियुट कुछ अगूते नुमते चितों खूते हैं कि अवाले नुला यह अए विर्फ यह नुते हैं फैंद्सक्ष्ऺ जग्सक्णीप जई टूती बिसे टो तो यह लोग फ्रेंच वे बात करें कि हम लोग हजाना रूंड यह अमीर बनने ही वाले वस तुम कैदियों पे नज़र रखो मिलाब इन पांचों पर नज़र रखते रहे भाई मैं तो यहां से निकला अलेक्स खुलिया क्या यह यह वालेक्स वालेक्स खुली ने पाया अभी तक तो एलेक्स वेंट को खुल के अंदर जाने के बात कर रहे हैं लेकिन फ्रिस बोल रहे हैं कि पता नहीं यह वेंट कहा जाएगा तो फेल आर्मी आज एक काम करो आज आप लो कॉमेंट करो और बताओ के वेंट के अंदर से जाने का या रूम में रुकने का और फ्लिस की बात मानने का और जाने इस पहले मेरे भाई वीडियो को लाइक करना नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मैं मिलता हूँ कल मैन ओफ मेडन के एक नए एपिसोड के साथ टाटा टेक केर ख्याल रखो सब